नमस्कार दोस्तों इस वीडियो मेरे पास है Motorola S50 5G Mobile और आज की इस वीडियो मैक को बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस Mobile में Double Tap करके बंद कर सकते हो और Double Tap करने से On भी कर सकते हो तो इस feature को इनेवल करने के लिए सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा और उपर Search Settings का आपसन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिख दिना है Jump जैसे आप Jump लिखोगे तो आपके सामने एक सेटिंग आएगगी Jump to Lock Screen इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आपसन दिख रहा है Wake the Display इस पर क्लिक करना है और दोनों आपसन को इनेवल कर देना है उसके बाद नीचे आना है यहाँ पर आपसन मिल ला है Jump to Lock Screen इस पर क्लिक करने है और यहाँ पर भी यह आपसन आपका Disable देगा तो इसको भी आप इनेवल कर दीजीगा इतना ही काम करना है उसके बाद आपके पास पर डबल टप करने से बंद होगा और डबल टप करने से On हो जाएगा